Hello everyone, welcome to my channel. और अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे ज़रूर कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मटर पुलाव की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत ही ईजी है। मैं बहुत ही ईजी स्टेप्स में आपको बनाना सिखाऊँगी और आपके चावल बिल्कुल भी टूटेंगे नहीं, एकदम खुले बिखरे बिखरे और खिले खिले रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। मटर पुलाव बनाने के लिए दोस्तों यहाँ पे लिया है मैंने एक भगोना और इसके अंदर मैं डालूँगी घी। तो मैं यहाँ पे देसी घी डाल रही हूँ, आप चाहो तो ऑयल का भी यूज़ कर सकते हो। मैं यहाँ पे तीन चम्मच घी ऐड कर रही हूँ। और जब तक हमारा घी गर्म हो रहा है तब तक मैं आपको कुछ खड़े मसाले बता देती हूँ। तो यहाँ मैंने लिया है वन टीस्पून जीरा, यहाँ लिया है मैंने दालचीनी का एक टुकड़ा छोटा सा, मेरी ऑर्गेनिक है, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है इसलिए मैंने बहुत छोटा लिया है। आप नॉर्मल वाले लें तो एक इंच का टुकड़ा लें। यहाँ मैं लिया है 10 से 12 काली मिर्च, चार लौंग, दो तेजपात के पत्ते और एक ही सूखी लाल मिर्च। और यहाँ फिर ये है मेरे पास एक हरी इलायची, मैं यहाँ पे एक डाल रही हूँ, आप दो भी डाल सकते हो। और यहाँ मेरा भगोने में घी अच्छे से गर्म हो गया है, तो सबसे पहले मैं इसके अंदर डालूँगी ये सूखी लाल मिर्च और साथ ही मैं इसके डालूँगी ये तेज पत्ते। और अब मैं बचे हुए बाकी सारे मसाले डाल दूँगी इसके अंदर। और साथ ही मैं इसके साथ डाल रही हूँ अभी मीडियम साइज की मैंने एक प्याज थी जिसे मैंने रफली चॉप करा हुआ है इसको। और प्याज को हम अच्छे से भून लेंगे इसके अंदर। और जब तक मेरा प्याज भून रहा है तो मैं उसके साथ ही डाल रही हूँ इसमें एक चुटकी हींग, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और पुलाव में बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी। तो मैंने इसके अंदर डाला है हींग और अपनी प्याज को हम अच्छे से भून लेंगे, उसका कच्चापन निकाल देंगे। और यहाँ मेरी प्याज अच्छे से भुन गई है और अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ one teaspoon ginger garlic paste. इसको भी इसको अच्छे से भून लूँगी मैं इसके साथ। और यहाँ पे मेरा अदरक लहसुन का पेस्ट भी अच्छे से भुन गया है और इसके बाद मैं इसमें डालूँगी मटर। तो मैंने यहाँ पे लिया है आधा कप मटर, इनको अच्छे से वॉश कर लिया है और अब मैं डाल दूँगी इसको इसके अंदर।
और मटर को भी हम अपने प्याज, लहसुन और खड़े मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये मैं, यहाँ पे मैंने दोस्तों कच्ची मटर यूज़ करी है, मैंने इसे कोई बॉईल नहीं करा है, क्योंकि ये चावल के साथ खुद ही पक जाएगी, इसीलिए नहीं करा और ये बिल्कुल कच्ची है अभी, सिर्फ़ वॉश करके डाली है। और अब मैं इसके साथ ही इसमें डालूँगी सबसे पहले हाफ़ टी स्पून सौंफ पाउडर। उसके बाद मैं इसमें डालूँगी हाफ़ टी स्पून धनिया पाउडर। फिर मैं इसमें डालूँगी गरम मसाला तो मैं इसमें वन बाय फोर टी स्पून डाल रही हूँ गरम मसाला। और अब मैं इसके अंदर डालूँगी नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हो, लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूँ, मैं इसमें हाफ़ टी स्पून नमक ऐड कर रही हूँ। और इन सबको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी इसके साथ। और इसी साथ मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा पानी अपने मसालों को पकाने के लिए तो ज़्यादा नहीं, मैं थोड़ा सा ही पानी डाल रही हूँ। और यहाँ पे मेरे सारे मसाले अच्छे से भुन गए हैं और अब मैं इसके अंदर डालूँगी ये चावल। तो मैंने यहाँ पे वन कप, मैं आपको दिखा दूँ, ये मेजरिंग कप है, मैंने इस वन कप इसे भिगोया था इन चावलों को और मैंने इन्हें आधा घंटा भिगोया है अच्छे से अच्छे से वॉश करने के बाद मैं इसको इसके अंदर डाल रही हूँ। तो मैं डालूँगी इसमें अब चावल। और चावलों को मैं अच्छे से हल्के हाथों से मिक्स कर लूँगी, हमारा चावल बिल्कुल भी टूटना नहीं चाहिए। और अब इसके अंदर ऐड करेंगे हम पानी। और इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ पानी तो पानी मैं उसी मेजरिंग कप के हिसाब से डाल रही हूँ। जिस कप से आपने चावल लिए हैं, उसी कप से आप पानी भी इसमें ऐड करें। तो इसमें मैंने एक कप चावल लिए थे तो मैं यहाँ पे ढाई कप पानी ले रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे ये पानी डाल दिया है ढाई कप। और दोस्तों, जो आप चावल बनाएँ, जो आपके चावल की क्वालिटी हो, उसी हिसाब से आप अपने चावलों में पानी ऐड करें, पैकेट पे या जिस, जहाँ से भी आप खरीदेंगे, उस पर इंस्ट्रक्शन होगी तो आप उस हिसाब से इसमें पानी ऐड करें। यहाँ पे मेरे बासमती राइस हैं तो इसमें मैंने ढाई कप पानी डाला है। और इसको मैं एक तेज गैस पे अच्छा बॉईल आने के लिए छोड़ दूँगी सबसे पहले। और यहाँ पे मेरे चावलों में एक अच्छा उबाल आ गया है। और अब मैं इसके अंदर डालूँगी मैं आधा नींबू का रस। इससे चावल जो है हमारे बहुत ही खिले खिले होंगे, टूटेंगे नहीं, एकदम बिखरे बिखरे और खिले खिले व्हाइट कलर के होंगे। इससे ये फ़ायदा होता है नींबू का रस डालने से। और दोस्तों, मैं जो भी प्रोडक्ट यूज़ कर सक, करती हूँ, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ से जाके उन्हें बाय कर सकते हो। और बीच बीच में चावलों को हल्का सा चलाते रहें ताकि वो इवनली कुक हो जाए ऊपर नीचे।
और बहुत ही हल्के हाथों से चलाना है ताकि जो आपके चावल है वो बिल्कुल भी टूटे ना। और यहाँ पे इस स्टेज पे मैं अब रख दूँगी इस भगोने पे प्लेट। हम पाँच मिनट के लिए इसे ढक देंगे। और दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हों तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें। पाँच मिनट हो गए हैं और हम अपने चावलों को चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए, इनका पानी लगभग सूख चुका है। थोड़ा सा नीचे से हिला के देखेंगे तो इसमें थोड़ा सा नीचे पानी है। और मैं इसे फिर से ढक दूँगी चेक करने के बाद। आप इसे बीच में चेक कर लें। मैं इसे फिर से ढक दूँगी पाँच मिनट के लिए। देखो। और ये देखिए, यहाँ मेरे चावलों का पानी अच्छे से पूरे तरीके से सूख चुका है और ये एकदम पक गए हैं। अब मैं यहाँ पे कर दूँगी फ्लेम को ऑफ और इन्हें वापस ढक के छोड़ दूँगी, जितनी भी स्टीम है इसके अंदर बनी रहे। और ये देखिए दोस्तों, मेरे मटर पुलाव एकदम तैयार हैं। चावल कितना बढ़िया आया हुआ है, एकदम खिला खिला, और मटर भी पूरे तरीके से कुक हो गई है। ये देखिए, बहुत ही इजी रेसिपी है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। एकदम आसान और इजी रेसिपी। आप इसे लंच, डिनर, ब्रेकफास्ट कभी भी बना सकते हैं और बहुत ही अच्छी लगती है।